ईस्वी सन उन्नीस सौ उनचालीस में यहाँ पर अंग्रेज़ों की सरकार थी, उसी समय ये निश्चय हुआ कि शंकराचार्य जी की परंपराओं को निभाने के लिए यद्यपि टिहरी नरेश जी ने रावल जी की नियुक्ति कर दी है, वो पूजा कर रहे हैं। बाकी परंपराओं को संरक्षित करने के लिए और संचालित करने के लिए बद्रीनाथ Kedarnath मंदिर एक्ट बना दिया जाए। बीच में भौगोलिक कारणों से ज्योतिष पीठ में शंकराचार्य जी रहे नहीं। यहाँ से बहुत दूर जा कर के गुजरात में उन्होंने मठ बनाया, वहाँ कुछ रहने लगे।
पहले आपने देखा होगा कि जब Kedarnath धाम के कपाट खुलते थे और बंद होते थे तो जो ज्योतिष पीठ है उसके शंकराचार्य ये प्रक्रिया करते थे, यानी कपाट खोलना और बंद करने की जो पूरी प्रक्रिया थी ये शंकराचार्य ही किया करते थे, ये परंपरा थी। लेकिन आपने देखा होगा कि पिछले लंबे अरसे से हम देख रहे हैं कि ये परंपरा कहीं ना कहीं गुम सी हो गई है, लेकिन इस बार ये परंपरा फिर से जीवित हो गई है कि जिस तरह से हम देख रहे हैं कि जो ज्योतिष पीठ है उसके शंकराचार्य अब कपाट खोलते हैं और काफ़ी चीज़ें हैं। तो इस पर और ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ खुद शंकराचार्य जी हैं, स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद जी हैं। इनसे हम जानेंगे कि किस तरह से ये प्रक्रिया अब जो पुनः जीवित हुई है, इसको लेकर आपका क्या कहना है, कैसा?
देखिए, परंपराएं तो लंबे समय से चली आ रही हैं, जिनका उल्लेख हमारे इतिहास ग्रंथों में उपलब्ध होता है, पीठ के परंपरा में भी लोग जानते हैं। बीच में भौगोलिक कारणों से ज्योतिष पीठ में शंकराचार्य जी रहे नहीं। यहाँ से बहुत दूर जा कर के गुजरात में उन्होंने मठ बनाया, वहाँ कुछ रहने लगे। बाद में यहाँ के लोगों से उनका संपर्क ही टूट गया। तो ऐसे समय में ईस्वी सन उन्नीस सौ उनचालीस में यहाँ पर अंग्रेज़ों की सरकार थी, उसी समय ये निश्चय हुआ कि शंकराचार्य जी की परंपराओं को निभाने के लिए यद्यपि टिहरी नरेश जी ने रावल जी की नियुक्ति कर दी है, वो पूजा कर रहे हैं, बाकी परंपराओं को संरक्षित करने के लिए और संचालित करने के लिए बद्रीनाथ Kedarnath मंदिर एक्ट बना दिया जाए। और उसी एक्ट के अंतर्गत एक समिति बना दी गई, जिस समिति के द्वारा जो कार्य शंकराचार्य जी के माध्यम से किए जाते थे वो सब किए जाने शुरू हुए और तब से समिति उसको निभाती चली आ रही है। अब चूँकि शंकराचार्य पीठ फिर से स्थापित हो चुका है, फिर से सब व्यवस्थित हो चुका है, तो हम लोग चाहते हैं कि जो परंपराएं थी उनको पुनरुज्जीवित किया जाए और उनको बल दिया जाए, उनको और बढ़िया बनाया जाए, उपस्थित रहा जाए, समय दिया जाए, तो वो हम कर रहे हैं उसको।
अच्छा, एक और सवाल, अगर हम देवस्थानम बोर्ड की बात करें तो इसको लेकर आपका क्या मत है, आप क्या सोचते हैं इसको लेकर?
नहीं, देवस्थानम बोर्ड अलग वस्तु है, ये बद्रीनाथ Kedarnath मंदिर समिति की बात है। जो बद्रीनाथ और Kedarnath के मंदिर हैं ये उस समिति के द्वारा संचालित होते हैं और वो जो एक्ट बना है उसमें शंकराचार्य जी के द्वारा जो जो परंपरा जैसी चलाई जाती थी, आ, कुछ उसको टिहरी के राजा ने स्वीकार कर लिया कि जैसे तेल वगैरह की पेराई है वो शंकराचार्य जी के मठ में होती थी। फिर शंकराचार्य जी का मठ नहीं रहा, भौगोलिक कारणों से ध्वस्त हो गया, शंकराचार्य जी यहाँ नहीं रहे तो उन्होंने उसको संभाला। पूजा का कार्य जो शंकराचार्य जी स्वयं करते थे उसको रावल जी ने संभाला, और इधर जो व्यवस्था का कार्य था वो एक्ट बना करके मंदिर समिति ने संभाला। तो इस तरह से जो शंकराचार्य जी के कार्य थे अलग अलग लोगों ने उसको लंबे समय तक संभाले रखा। और अब चूंकि शंकराचार्य फिर से उपस्थित हैं तो फिर अपनी चीज़ों को वो आगे बढ़ा रहे हैं। और हम नहीं चाहते हैं कि जो जिन लोगों ने लंबे समय तक इनको संभाला है उनको, उनके अधिकारों को समाप्त किया जाए। हम चाहते हैं कि उनको बल दें और परंपराओं को पुनरुज्जीवित करें।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो आपने सुना, शंकराचार्य जी ने बताया कि किस तरह से ये जो प्रक्रिया पुनर्जीवित हुई है उसके बाद उनका क्या कुछ कहना है। मैं सरिता तिवारी, कैमरा पर्सन सिद्धार्थ के साथ, Uttarakhand Tak, Kedarnath.